हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sandeep Kumar Gour और आज हम डिस्कस करने वाले हैं equivalence classes पर। तो आइए देखते हैं इसकी definition. Suppose A is a set and R is an equivalence relation on A. तो दोस्तों इसका मीनिंग क्या है कि हमारे पास कोई एक सेट है ए और इस सेट पर एक रिलेशन दिया हुआ है आर, और ये जो रिलेशन है किस तरह का रिलेशन दिया हुआ है, इक्विवेलेंस रिलेशन दिया हुआ है। इसका मीनिंग ये है दोस्तों कि यदि हमारे पास रिलेशन इक्विवेलेंस रिलेशन नहीं है तब हम उस रिलेशन पर equivalence classes को डिस्कस नहीं करते हैं। Equivalence classes हमेशा उस रिलेशन पर डिस्कस की जाती है जो कि इक्विवेलेंस रिलेशन होता है। ओके, अब यहाँ पर क्या है, for each element x in A the equivalence classes of x denoted by bracket x. हमको जो equivalence classes निकालनी रहती है वो सेट ए के हर एक एलिमेंट के लिए निकालनी रहती है, और जिस एलिमेंट के लिए आप equivalence classes निकालोगे उसको इस तरह ब्रैकेट के अंदर लिखकर रिप्रेजेंट किया जाता है। अब equivalence classes क्या होती है, is the set of all elements y in A such that y is related to x by R. अब यहाँ पे क्या होगा, इक्विवेलेंस रिलेशन है, इक्विवेलेंस रिलेशन है मीन्स यहाँ पर ऑर्डर्ड पेयर होंगे। ऑर्डर्ड पेयर होंगे तो यहाँ पर जितने भी एलिमेंट x से रिलेटेड है वह उसकी equivalence classes में आते हैं। In symbols bracket x equal y, y belongs to A, ordered pair x y belongs to R. Means यहाँ पर रिलेशन है, रिलेशन के अंदर क्या होता है, ऑर्डर्ड पेयर होते हैं, एक्स वाई के फॉर्म में होंगे। यदि आप एक्स की equivalence classes लिख रहे हैं तो यहाँ पर वही वाई आएंगे जो कि एक्स से रिलेटेड होता है। दूसरे शब्दों में हम क्या लिख सकते हैं, bracket x equal y belongs to A such that y is related to x. Means यहाँ पर भी वही बात की गई है कि यदि y x से रिलेटेड है तभी हम इस y को इस सेट में कंसीडर करेंगे, और ये जो y होता है ये क्या कहलाएगा, इस x का equivalence classes कहलाएगा। यहाँ पर दोस्तों एक बात और है, हम यहाँ पे जो रिलेशन ले रहे हैं वो रिलेशन किस तरह का, इक्विवेलेंस रिलेशन है। इक्विवेलेंस रिलेशन होने का मतलब क्या होता है, यहाँ पे जो रिलेशन होगा वह तीन प्रॉपर्टी शो करेगा, रिफ्लेक्सिव, सेकंड सिमेट्रिक और थर्ड ट्रांजिटिव। ये तीन प्रॉपर्टी शो करेगा। तो यदि हम यहाँ पे लिखते हैं वाई आर एक्स, इसका मीनिंग हम यहाँ पर x is related to y भी लिख सकते हैं, क्योंकि यदि रिलेशन में वाई आर एक्स दिया हुआ है इसका मतलब वहाँ पे एक्स आर वाई भी होगा ही, क्योंकि यहाँ पे सिमेट्रिक प्रॉपर्टी को शो करता है। आइए इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। यहाँ पर हमको एक सेट दिया हुआ है सेट ए, और इसके अंदर एलिमेंट है वन टू थ्री फोर। साथ ही साथ इसके लिए एक रिलेशन दिया हुआ है आर, और ये जो रिलेशन है किस तरह का रिलेशन है, इक्विवेलेंस रिलेशन यहाँ पे दिया हुआ है। इस रिलेशन में ऑर्डर्ड पेयर कौन कौन से हैं, one two, two one, one one, two two, three three, four four. तो दोस्तों जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कि रिलेशन किस तरह का इक्विवेलेंस रिलेशन है, तब आप यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं, जैसे वन टू थ्री फोर है तो यहाँ पर रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी क्या होती है, वन वन होना चाहिए, टू टू थ्री थ्री और फोर फोर होना चाहिए। साथ ही साथ सिमेट्रिक प्रॉपर्टी यहाँ पे शो होनी चाहिए, जैसे वन टू है तो इसका टू वन होना चाहिए। बाकी जो रिफ्लेक्सिव पेयर हैं ये तो अपने आप में ही सिमेट्रिक प्रॉपर्टी को शो करते हैं। फिर थर्ड क्या होता है, ट्रांजिटिव। ट्रांजिटिव मीन्स क्या होता है, जैसे वन टू है और टू वन है तो वन टू से टू वन है मीन्स वन वन पेयर बनेगा और दूसरा टू टू बनेगा, तो वन वन और टू टू ऑलरेडी यहाँ पे दिए हुए हैं। तो यहाँ पे ए बी और बी सी का फॉर्म यहाँ बनता है, तब ए सी का फॉर्म भी बनना चाहिए। तो ये प्रॉपर्टी हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। ओके, अब हमको यहाँ पे क्या निकालना है, equivalence classes निकालना है। Equivalence classes सेट के हर एक एलिमेंट के लिए निकाली जाती है। तो चलिए निकालते हैं सॉल्यूशन। पहला एलिमेंट क्या है हमारे पास, वन। तब हम यहाँ पे क्या निकालेंगे, वन की equivalence classes निकालते हैं। वन की equivalence classes निकालने का मीनिंग क्या है, जैसे हमने यहाँ पे देखा है डेफिनेशन में कि यदि हम x की equivalence classes निकालते हैं तब उसका रिलेशन जिस y से होगा वही यहाँ पे शामिल होगा। तो जैसे वन का रिलेशन किससे है, टू से, फिर यहाँ वन का रिलेशन किससे है, वन से। तब आप पहले अगर इस पेयर को देखते हैं तो यहाँ पे क्या आएगा, पहले टू आएगा और यहाँ पर फिर क्या आएगा, वन आएगा। लेकिन ऑर्डर अगर हम देखें तो वन के बाद हम टू लिख सकते हैं, तो हमको इस तरह हम इसको लिख सकते हैं वन एंड टू, क्योंकि जब हमने सेट पढ़ा था तो हमने देखा था कि यहाँ पे ऑर्डर आप आगे पीछे कर सकते हैं। यहाँ पे टू वन और वन टू दोनों ही सेम है। ठीक है दोस्तों, तो equivalence classes का मीनिंग क्या होगा, आप जिस एलिमेंट के लिए निकाल रहे हैं उससे रिलेटेड y कौन सा है। तो वन से रिलेटेड है टू, तब हमने टू लिख दिया, और वन से रिलेटेड है वन, तब हमने यहाँ पे वन लिख दिया। इसी तरह हम देखते हैं किसके लिए, टू के लिए। तो टू के लिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए टू से कौन रिलेटेड है, वन है, तब हमने यहाँ पे वन लिख दिया, और टू से रिलेटेड कौन है, टू है, तब हमने यहाँ पे टू लिख दिया, और कोई यहाँ पे ऐसा नहीं है। इसी तरह हम देखते हैं अब नेक्स्ट एलिमेंट के लिए। तो नेक्स्ट एलिमेंट क्या है, थ्री। थ्री की इक्विवेलेंस क्लास क्या होगी, तो देखिए यहाँ पे थ्री से रिलेटेड सिर्फ एक ही पेयर है और उसमें भी क्या है, थ्री, मीन्स थ्री का यहाँ पे थ्री से ही रिलेशन दिया हुआ है। इसी तरह हम देखते हैं फोर के लिए, तब फोर के लिए भी यहाँ पे सिर्फ एक ही पेयर में रिलेशन दिया हुआ है, फोर से फोर, तब यहाँ पे क्या आ गया, फोर आ गया। तो दोस्तों ये कहलाती है equivalence classes. इसके बाद देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास Quotient Set. दोस्तों क्या होता है, जब हम equivalence classes निकाल लेते हैं, जैसे आपने वन की इक्विवेलेंस क्लास निकाली वन टू, टू के लिए निकाला वन टू, थ्री के लिए थ्री, फोर के लिए फोर, तो ये जो आपने equivalence classes निकाली है, यदि हम इनका कलेक्शन करते हैं तो ये जो कलेक्शन होता है यही हमारा क्या कहलाता है, Quotient Set कहलाता है। इसकी डेफिनेशन देखते हैं। The collection of all equivalence classes of elements of set A under an equivalence relation R is denoted by A by R, that is A by R equal Curly braces then bracket x means ये क्या है हमारा equivalence classes है, such that x belongs to A means A के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं उनकी हम क्या निकालेंगे, equivalence classes निकालेंगे और इनका जो कलेक्शन होता है यही हमारा क्या कहलाता है, Quotient Set कहलाता है। इसी का एग्जाम्पल देखते हैं हम। मान लीजिए हम इसी एग्जाम्पल को आगे बढ़ाते हैं, तब हम यहाँ पे क्या ले सकते हैं, ए वाई आर इक्वल, अब यहाँ पे सभी का कलेक्शन आएगा तो कलेक्शन में हम क्या ले सकते हैं यहाँ पे देखिए यहाँ पर आप equivalence classes को जिस तरह रिप्रेजेंट करते हो उनको यहाँ पे कलेक्ट करेंगे। तो हमारे पास क्या क्या है, वन है, फिर टू है, देन थ्री है और फिर फोर है। तो ये जो आपका कलेक्शन है equivalence classes का, यही क्या कहलाता है, Quotient Set कहलाता है। इसको हम दूसरी तरीके से भी ले सकते हैं, ए वाई आर. अब हम यहाँ पे जितनी भी equivalence classes हैं उनकी वैल्यू भी लिख सकते हैं। तब वन की वैल्यू क्या है, वन टू, यहाँ पे क्या जाएगा, वन टू। अब देखिए जब हम यहाँ पे टू की वैल्यू लिखेंगे तो टू की वैल्यू भी क्या है, वन टू है। आपने सेट थ्योरी में हमने पढ़ा है कि कोई भी एलिमेंट को आप रिपीट नहीं कर सकते, तो रिपीट हमको नहीं करना है तो वन टू को हम दो बार नहीं लिखेंगे। तब वन टू के बाद क्या आएगा यहाँ पे, थ्री एंड फोर। तो दोस्तों ये जो हमारी डेफिनेशन है ये कहलाती है Quotient Set. नेक्स्ट डेफिनेशन देखते हैं। नेक्स्ट है Partitions of a Set. अब इसकी डेफिनेशन क्या होती है, a partition of a set A is a set of non empty subset of A denoted by A one A two A K such that A one union A two union A K equal A, second A I intersection A J equal null. इसका मीनिंग क्या होता है दोस्तों, सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, equivalence classes निकालते हैं। जब आप equivalence classes निकाल लेते हैं तब वहाँ पे जो आपका डिस्टिंक्ट सेट बन रहा है, जैसे यहाँ पे वन टू वन टू दो बार आ रहा था, हम कितने बार लेंगे, एक ही बार लेंगे। तो यहाँ पे क्या बना, वन टू बना। सेकंड क्या है, थ्री, और एक और क्या है, फोर। तो ये जो आपके अलग अलग सेट बने हैं इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, पार्टीशन बोलते हैं। तो ये पार्टीशन फर्स्ट, ये पार्टीशन टू और ये पार्टीशन थ्री। तो दोस्तों ये हमारा पार्टीशन होता है। उसी एग्जाम्पल को अगर हम देखें तो हम यहाँ पे पार्टीशन लिख सकते हैं। एग्जाम्पल क्या है हमारे पास कि हमारे पास एक सेट है ए और इसमें एलिमेंट क्या है, वन टू थ्री फोर, और रिलेशन आपको क्या दिया हुआ है, रिलेशन हमको दिया हुआ है यहाँ पे one two two one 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 two two three three four four. तब पार्टीशन निकालने के लिए सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, equivalence classes निकालते हैं। तब वन की equivalence classes क्या निकलेगी, वन का रिलेशन टू से है और वन का रिलेशन वन से है, तो यहाँ पर आ गया था वन टू। फिर हमने देखा टू का तब टू का रिलेशन वन से, टू का रिलेशन टू से, तब भी यहाँ पे क्या आ गया था, वन टू। इसी तरह थ्री का रिलेशन किससे है, थ्री से ही, तब यहाँ पे थ्री आ गया है। देन फोर हमने देखा, फोर का रिलेशन भी किससे है, फोर से, तब यहाँ पे फोर आ गया। अब पार्टीशन की बात करते हैं तो ये तो रिपीट हो रहा है, तब यहाँ पे पहला पार्टीशन क्या हो गया, वन टू, दूसरा पार्टीशन क्या हो गया हमारा, थ्री, और थर्ड पार्टीशन क्या हो गया, फोर। तो ये हमारा पार्टीशन वन है, ये पार्टीशन टू है और ये पार्टीशन थ्री है। अब डेफिनेशन के अकॉर्डिंग यदि हम सारे के सारे पार्टीशन का यूनियन करते हैं तो हमको क्या मिलना चाहिए, ए मिलना चाहिए। तो आप देख लीजिए, यदि हम यहाँ पे P one union P two union P three करते हैं तो हमको ए मिलेगा। पी वन में क्या है, वन टू है, यूनियन पी टू में क्या है, थ्री है, यूनियन, और पी थ्री में क्या है, फोर है। तो यदि हम सबका यूनियन करते हैं तो हमको क्या मिलेगा, वन टू थ्री एंड फोर। और सेकंड क्या है कि किसी भी दो अगर हम पार्टीशन का इंटरसेक्शन करते हैं तो क्या मिलेगा, नल सेट मिलेगा। तो आप देख लीजिए यहाँ पे किसी भी दो पार्टीशन में कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है, तो आप किसी का भी इंटरसेक्शन कीजिए आपको क्या मिलेगा, नल सेट यहाँ पे मिलेगा। ओके फ्रेंड्स, तो ये था आज का हमारा टॉपिक equivalenceclasses. तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जब भी कोई सेट दिया हुआ है ए और साथ ही आपको रिलेशन दिया हुआ है आर, तो सबसे पहले आपको क्या निकालना है, उसके लिए equivalenceclasses निकालना है। इनका यदि आप कलेक्शन करते हैं तो वही क्या कहलाता है, Quotient Set कहलाता है, और इसका जब डिस्टिंक्ट आप लिखोगे तब वह क्या कहलाता है, उनका पार्टीशन कहलाता है। आज का मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, और दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.